बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हम एट क्लास की exercise 1.1 करते हैं। इसमें पहला सवाल है, तमाम तहती सेट लिखें। तमाम तहती सेट लिखें। तो सबसे पहले हम लिखेंगे इधर तहती सेट, तहती सेट, ठीक हो गया। तो तहती सेट बताने हैं, तो तहती सेट में क्योंकि खाली सेट का खाली सेट ही बनता है तहती सेट, ठीक हो गया। अब दूसरे सवाल पे देख लें, जब तीनों सवाल आप समझेंगे तो इंशाल्लाह आपको बात क्लियर समझ आ जाएगी, ठीक है। तो अब देखिए इसका वन है, तो उसमें पहले सबसे पहले तो लिखिए तहती सेट, तहती सेट, ठीक हो गया। तो इसमें भी सबसे पहले जो बनेगा वो खाली सेट बनेगा, ठीक है। तहती सेट में जो पहला सेट बनता है वो खाली बनता है, पहला खाली आ जाएगा और फिर दूसरे में ये वन आ जाएगा, ठीक है। ये खाली था तो खाली आ गया था, इसमें पहला खाली सेट आया और फिर वन आ गया। अब तीसरा सवाल देख लें, तीसरे में पहले इधर लिखे तहती सेट, तहती सेट, ठीक हो गया। तो इसमें भी सबसे पहले खाली सेट बनेगा, फिर कोमा लगाएंगे, फिर ए आएगा, ठीक है, फिर बी आएगा, ठीक है, फिर कोमा लगाएं, फिर ए और बी दोनों आ जाएंगे, ठीक हो गया। तो ये थे तहती सेट, ठीक है। तहती सेट में सबसे पहले खाली सेट बनाया जाता है, फिर हर रुकन को अलहदा अलहदा लिखा जाता है, फिर पहले रुकन को दूसरे के साथ मिला के लिखा जाता है, जैसे ये हुआ है, ठीक है। अब अगला सवाल है, तमाम वाजिब तहती सेट लिखें। अब ये जितने भी सवाल हैं इस एक्सरसाइज के मिलते जुलते हैं, इनमें फर्क देखना है कि फर्क क्या है, ठीक है। तो इसमें वाजिब तहती सेट बताने हैं, तो सबसे पहले हम लिखेंगे इधर वाजिब तहती सेट, क्योंकि वाजिब तहती सेट निकालना है, तो हम लिखेंगे वाजिब तहती सेट, ठीक हो गया। सबसे पहले बराबर लगाए तो वाजिब तहती सेट में भी सबसे पहला बनता वो खाली बनता है, ठीक है। और इसके बाद फिर ए, ए इसमें नहीं आ सकता, तो इसका जवाब सिर्फ खाली सेट ही बनेगा। अब इस वाजिब तहती सेट में और तहती सेट में क्या फर्क हुआ कि जो आखिर वाला सेट बनता है ना वो नहीं लिखा जाता। मसलन मसलन इसका आखिरी सेट वन बना है, तो वाजिब तहती सेट में ये वन नहीं लिया जाएगा। इसका आखिरी सेट ए व बी बना है, तो वा, वाजिब तहती सेट में ए व बी नहीं लिया जाएगा। ये यानी जो आखिर वाला होता है वो नहीं बनाया जाता। इसके अलावा तमाम के तमाम तहती सेट के साथ की तरह लिखे जाते हैं। मसलन अब ये देख लें, वाजिब तहती सेट, ठीक है। तो सबसे पहले तो खाली बनेगा, ठीक है, और फिर जीरो आ जाएगा और फिर वन आ जाएगा, ठीक है। अब जीरो और वन ये नहीं लिखेंगे हम, आखिर वाला, ठीक है, आखिर वाला नहीं लिखना बस। इसके बाद वाजिब तहती सेट, अब इसका पहला तो सारी बात खाली बनेगा, फिर वन आ जाएगा और फिर टू आ जाएगा और फिर थ्री आ जाएगा, ठीक है। अब इसके बाद क्योंकि अब इसमें तीन अरकान है, ठीक है, एक दो तीन एलिमेंट है, ठीक है, तो अब वन भी आ गया, टू भी आ गया, थ्री भी आ गया। अब अब इधर मैं नीचे लिख देता हूँ, ठीक है। अब वन को टू के साथ मिलाएंगे, वन को टू के साथ मिलाएंगे, ये भी आ जाएगा। फिर वन को थ्री के साथ मिलाएंगे तो ये भी आ जाएगा। पहले वन को टू के साथ मिलाया, फिर वन को थ्री के साथ मिलाया, अब वन को छोड़ दे टू को थ्री के साथ मिलाए, फिर टू को थ्री के साथ मिलाया, ये भी आ गया, ठीक है। अब वन टू थ्री तीनों इकट्ठे आने चाहिए थे, लेकिन वो वाजिब तहती सेट में नहीं आएंगे। हाँ, अगर सिर्फ तहती सेट होता तो फिर उसमें एक दो तीन इकट्ठे भी आते, ठीक है। तो इसका ये बन गया, इसका आखिर वाला नहीं आया, आखिर वाला क्या होना था, एक दो तीन होना था, वो नहीं आएगा इसमें, ठीक है। तो अब उधर देख ले पावर सेट, तो पावर सेट के लिए सबसे पहले तो पी ए लिखेंगे हम, ठीक है, पी ए लिख लेंगे पावर सेट। तो इसमें भी सबसे पहले खाली सेट आएगा, ठीक हो गया। खाली सेट के बाद ये खुद आ जाएगा नफी वन। जो पावर सेट होंगे वो भी तहती सेट की तरह ही होंगे, यानी तमाम के तमाम सेट आएंगे, ठीक है। लेकिन इसमें एक फर्क आ जाएगा कि इसमें एक पावर सेट के लिए एक ब्रैकेट इधर शुरू की जाएगी और इधर बंद की जाएगी, ठीक है। जि, जितने भी सवाल है ऐसे ही होंगे। ये आखिरी सवाल रह गया, इसको देखें, इसका पावर सेट करना है तो सबसे पहले तो हम पी ए लिखेंगे, ठीक है। पी ए के बाद देखें कि सबसे पहले तो खाली सेट आएगा, ठीक है। खाली सेट के बाद ए आ जाएगा, फिर बी आ जाएगा और फिर सी आ जाएगा, ठीक हो गया। और फिर ए को बी के साथ मिला के लिखेंगे, ठीक है। पहले ए को बी के साथ मिला के लिखा, अब ए को सी के साथ मिला के लिखेंगे, इसके नीचे लिख लें ए को सी के साथ, ठीक है। ए को बी के साथ ही मिला लिया, ए को सी के साथ भी मिला लिया। अब ए को छोड़ दे, बी को सी के साथ मिला ले, बी को सी के साथ, ठीक है। बी को सी के साथ मिला लिया। अब कौन से रह गए, अब ए बी सी तीनों को लिखेंगे। अब ए बी सी तीनों को लिखेंगे इस पावर सेट में। जिस तरह तैंतीस सेट में तमाम लिखने होते हैं इसी तरह पावर में लिखने होते हैं। लेकिन अब इसमें तैंतीस सेट में और पावर सेट में क्या फर्क होगा कि इसमें ये ब्रैकेट आ जाएगी, जो कि इन सवालों में से अलहदा से एक ब्रैकेट इजाफी नहीं होती थी, लेकिन इसमें आएगी। ठीक है, उम्मीद है कि आपको ये एक्सरसाइज समझ आ गई होगी। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में लगी बेल आइकन को दबाएं ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। शुक्रिया।